जैसे कि मैंने लिख दिया है नेम, ऑटो नंबर नहीं होना चाहिए। नेम में जो है सिर्फ अगले फील्ड में हम लोग आएंगे और कोर्स को भी जो है हम लोग, फीस को जो है हम लोग नंबर देने वाले हैं। हेलो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का एम एस एक्सेस की पहली क्लास में। जी हाँ दोस्तों, आज से हम लोग जो है एम एस एक्सेस सीखना शुरू कर रहे हैं और ये पहली क्लास है यानी पार्ट वन है। इसी तरीके से एम एस एक्सेस के ऊपर और भी पार्ट आते रहेंगे और धीरे धीरे हम लोग एम एस एक्सेस पूरा कंप्लीट सीख लेंगे। दोस्तों आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो एम एस एक्सेस सीखना चाहते हैं और उन्होंने हमारी वीडियो के नीचे ढेर सारा कमेंट किया है कि सर एम एस एक्सेस को बिल्कुल शुरू से सिखाया जाए, इसीलिए मैंने जो है एम एस एक्सेस स्टार्ट कर दिया है। आज से हम लोग एम एस एक्सेस बिल्कुल शुरू से सीखने वाले हैं। तो अगर आप भी जो है एम एस एक्सेस के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानते हैं, आपको बिल्कुल भी नहीं पता है कि एम एस एक्सेस क्या है, किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं, किस तरीके से एम एस एक्सेस में डेटाबेस तैयार किया जाता है, तो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिएगा। और एम एस एक्सेस की जितने भी वीडियो आएंगे यानी एम एस एक्सेस की जो भी हम सीरीज चला रहे हैं, इस सीरीज को आपको पूरा देखना है, तभी आपको एम एस एक्सेस अच्छे से आएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा, हमारे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगेगी तो ये वीडियो आप जरूर लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा ताकि उनका भी फायदा हो सके। और चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। एम एस एक्सेस को चालू कैसे करते हैं और उसमें डेटाबेस कैसे तैयार करते हैं, ये जानने से पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि आखिर एम एस एक्सेस क्या है। तो आपको बता दें कि एम एस एक्सेस का पूरा नाम माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस है। यह एक पावरफुल डेटाबेस प्रोग्राम है जिसमें कोई भी तरह का, मतलब किसी भी तरह का आप डेटाबेस आसानी से बना सकते हैं। जैसे स्कूल की रिपोर्ट तैयार करना हो, ऑफिस की रिपोर्ट तैयार करना हो, या फिर जो है आप किसी कंपनी में काम करते हैं उसकी रिपोर्ट तैयार करते हैं करना हो, जैसे उसमें कितने एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उसका एक डेटाबेस तैयार करना हो, या फिर किसी दुकान पर आप कर, काम करते हैं उसमें कितना लेन देन हुआ है, कितनी बिक्री हुई है, ये सब का डेटाबेस तैयार करना हो, या फिर कोई भी ऐसा काम जिसमें आपको ढेर सारे लोगों का या फिर ढेर सारी चीज़ों का डेटा तैयार करना हो। इसके अलावा और भी बहुत सारे डेटाबेस के काम एम एस एक्सेस में आसानी से आप कर सकते हैं। जिस तरीके से एम एस वर्ड में हम लोग डॉक्यूमेंट बनाते हैं और Excel में हम लोग जो है स्प्रेडशीट बनाते हैं और power point में पीपीटी यानी power point प्रेजेंटेशन बनाते हैं, ठीक उसी तरीके से एक्सेस में डेटाबेस तैयार किया जाता है और उसे डेटाबेस ही बोला जाता है। अगर आपको ये समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और एम एस एक्सेस सॉफ्टवेयर को अलग से डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं होती है, ये एम एस ऑफिस के साथ ही आता है। यानी कि अगर आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में एम एस ऑफिस डला हुआ है तो एम एस वर्ड, Excel और power point के साथ साथ एम एस एक्सेस भी ज़रूर होगा आपके कंप्यूटर में, जो कि आगे मैं आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आप इसे अपने कंप्यूटर में ढूंढ सकते हो और चालू कर सकते हो। तो दोस्तों यहां से आपको ये पता चल गया होगा कि एम एस एक्सेस क्या है। और अगर आप जो है गूगल में आते हो और यहाँ पर टाइप करते हो GULAB GURU, लिखने के बाद आपको सर्च कर देना है। यहाँ पर जो है आपको तीसरे नंबर पे W W dot Gulab Guru dot com की ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी, आप इस पर क्लिक करिए। इसके बाद मैंने यहाँ पर भी बताया है एम एस एक्सेस क्या है, इसके बारे में मैंने पूरी कंप्लीट जानकारी दी है, आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ से सभी जानकारी को अच्छे से अपने नोटबुक में जो है नोट कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको ये पोस्ट यहाँ पर नहीं मिल रही है तो आपको छोटा सा काम करना है कि ये जो सर्च बॉक्स दिखाई दे रहा है इसमें क्लिक करना है। इसके अंदर आपको टाइप करना है एम एस एक्सेस। जैसे ही आप एम एस एक्सेस लिख करके सर्च करोगे तो आपको यहाँ पर ये पोस्ट मिल जाएगी। तो चलिए अब जान लेते हैं कि आप एम एस एक्सेस को अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में कैसे ओपन कर सकते हैं। तो एम एस एक्सेस को ओपन करने के ढेर सारे तरीके हैं, जिनमें से कुछ तरीके मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में एम एस एक्सेस को कैसे चालू कर सकते हैं। जो पहला तरीका है वो ये है दोस्तों कि आपको स्टार्ट, ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है स्टार्ट बटन का, इस पर क्लिक करिए। इसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर एक सर्च का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसमें बस आपको लिखना है एक्सेस। जैसे ही आप एक्सेस लिख करके टाइप करोगे तो एक्सेस की एप्लीकेशन आ जाएगी। आप जो है बस इस पर क्लिक करके एक्सेस को ओपन कर सकते हो। जैसे कि देख सकते हो ये हमारा एक्सेस ओपन हो गया है। दूसरा तरीका ये है दोस्तों कि फिर से आपको स्टार्ट बटन पे ही क्लिक करना है। यहाँ पर जो है ऑल ऐप्स आपको दिखाई दे रहा होगा, आप में ये जो है ऑल प्रोग्राम हो सकता है लिखा हुआ रहे, तो आपको ऑल प्रोग्राम पर ही क्लिक करना है। इसके अंदर आपको जो है ऑफिस ढूंढना है। ऑफिस का एक फोल्डर होगा एम एस ऑफिस का, ये देखिए इसी फोल्डर को ढूंढने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है। इसके अंदर आपको देखोगे एम एस ऑफिस access 2007 मिल जाएगा आपको। अगर आप 2010, 13, 16 इस्तेमाल कर रहे हो तो वो होगा, ठीक है। आपको जो है इस पर बस एक बार क्लिक करना है, ये आपके कंप्यूटर में ओपन हो जाएगा। दोस्तों जो तीसरा तरीका है वो ये है कि आपको स्टार्ट पर ही क्लिक करना है, ऑल ऐप्स में ही जाना है। इसके बाद फिर से आपको एम एस एक्सेस वाले एप्लीकेशन में आकर के राइट बटन क्लिक करना है और यहाँ पर पिन टू स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। इससे ये फ़ायदा होगा कि अब जो है ये प्रोग्राम आपके स्टार्ट मेन्यू में यहीं पर जो है ऐड हो चुका है। बस स्क्रॉल करिए, आपको यहाँ पर मिल जाएगा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस 2007। इस पर क्लिक करके आप इसे ओपन कर सकते हो। दोस्तों अगला तरीका ये है कि आप जो है विंडोज के साथ आर बटन दबाइए, आपके कंप्यूटर में जो है इस तरीके से रन कमांड खुलती है। इसके अंदर आपको टाइप करना है M S A double C E double S, M S Access. ध्यान से देख लीजिए, आपको यही टाइप करना है। अगर इसमें से आप थोड़ी सी भी टेक्स्ट की गलती करते हो तो एम एस एक्सेस चालू नहीं होगा। एम एस एक्सेस टाइप करने के बाद आपको जो है ओके कर देना है, तो एम एस एक्सेस खुल जाएगा। अब जो है एम एस एक्सेस चालू हो चुका है, लेकिन एम एस एक्सेस में काम करने से पहले हमें एक यहाँ पर डेटाबेस बनाना होता है। आप चाहो तो यहाँ पर ऑनलाइन बने बनाए टेम्पलेट आपको मिल जाते हैं डेटाबेस के, आप इनमें से क्लिक करके कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो, या फिर आपको जो है ब्लैंक डेटाबेस पर क्लिक करके एक ब्लैंक डेटाबेस लेना होगा। मैं ब्लैंक डेटाबेस ही लेने वाला हूँ। आपको क्या करना है, ब्लैंक डेटाबेस पे क्लिक करना है और अब जो है आपको इसे अपने कंप्यूटर में सेव करना होगा। एम एस एक्सेस में काम करने से पहले आपने जो भी ब्लैंक डेटाबेस लिया है उसको अपने कंप्यूटर में सेव करना पड़ता है, तभी जो है आप इस ब्लैंक डेटाबेस पे काम कर पाएंगे। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, इधर देखोगे राइट के साइड में तो यहाँ पर फाइल का नेम चूज करने के लिए बोल रहा है, तो जो भी आप डेटाबेस के फाइल का नेम रखना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर जो है टाइप करना है। जैसे कि मैं जो है गुलाब 12 टाइप कर देता हूँ।
इसके आप नीचे देखोगे कि ये जो हम डेटाबेस सेव कर रहे हैं वो सी ड्राइव में यूज़र वाली फाइल के अंदर एक और फाइल है ए एस डी करके, उसके अंदर डॉक्यूमेंट वाली फाइल में ये सेव होगा। अगर आप चाहो तो अभी भी इसकी लोकेशन चेंज कर सकते हो। लोकेशन चेंज करने के लिए आपको ये जो फोल्डर का आइकन बना है इस पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरीके से लोकेशन चेंज करने का ऑप्शन आएगा। जैसे कि हम जो है इसे डेस्कटॉप पे सेव कर लेते हैं। मैंने इसे डेस्कटॉप लोकेशन दे दी है। इसके बाद इसे ओके करेंगे तो अभी आप देखोगे कि ये डेस्कटॉप पे यहाँ पर लोकेशन ले चुका है। अब ये जो हम डेटाबेस तैयार करेंगे वो हमारे डेस्कटॉप पे सेव होगा। इसके बाद आपको जो है क्रिएट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो है आपके सामने एम एस एक्सेस का मेन इंटरफेस दिखाई देता है। अब यहाँ पर आपको एम एस एक्सेस के मेन इंटरफेस को समझना होगा कि किस तरीके से हम इसके अंदर कोई भी डेटा की एंट्री करके डेटाबेस तैयार कर सकते हैं। एम एस एक्सेस की विंडो में आपको ये जो बड़ा स्थान दिखाई दे रहा है इसको जो है वर्क एरिया बोला जाता है। इसमें आपको जो है एम एस एक्सेल की तरह ही रो और कॉलम मिलते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि एक्सेस में इन्हें जो है रो और कॉलम नहीं बोला जाता है। एक्सेस में इन्हें जो है ये जो कॉलम जैसे हैं इन्हें फील्ड बोला जाता है और ये जो रो जैसे हैं इनको जो है रिकॉर्ड बोला जाता है। आप नॉर्मली भाषा में इन्हें कॉलम या रो बोल सकते हो, लेकिन एक्सेस की भाषा में इसे फील्ड और रिकॉर्ड बोला जाता है। इसी के ठीक बगल में आपको एक साइड पैनल मिलता है जिसमें आपको जितनी भी आप टेबल इसके अंदर इंसर्ट कराओगे वो सारी टेबल की लिस्ट इसके अंदर आपको दिखाई देगी। आप बारी बारी से क्लिक करके आप जो है उस टेबल पर यहीं पर जो है काम कर सकते हो। जिस तरीके से हमें M S Word, Excel, power point में सबसे ऊपर जो है टाइटल बार मिल जाता है, ठीक उसी तरीके से एम एस एक्सेस में सबसे ऊपर ही टाइटल बार मिलता है जिसमें आपने जो भी फाइल को सेव किया है उसका नाम दिखाई देता है। साथ में आपको डेटाबेस access 2007 माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस लिखा हुआ मिल जाता है। इसी टाइटल बार की पट्टी में आपको राइट साइड में जो है मिनिमाइज, मैक्सिमाइज, क्लोज के बटन मिलते हैं और इसी पट्टी में आपको लेफ्ट साइड में क्विक एक्सेस टूल बार मिल जाता है जिसे शॉर्टकट बार भी बोला जाता है। इसमें वो सारे ऑप्शन होते हैं जिन्हें हम शॉर्टकट के जरिए यूज कर सकते हैं। फिलहाल इसमें डिफॉल्ट में तीन ही ऑप्शन होते हैं, पहला है सेव का, दूसरा है अंडो, तीसरा है रीडो। आप अपनी इच्छा अनुसार इसमें और भी ऑप्शन को ऐड कर सकते हैं और हटा सकते हैं। ऑप्शन को ऐड करने के लिए आपको ये जो सिंबल दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है। जो भी ऑप्शन इसके अंदर आपको ऐड करना है बस आपको उस पर क्लिक कर देना है, वो ऑप्शन इसके अंदर ऐड हो जाएगा। और भी ऑप्शन ऐड करने के लिए बस उस पर सेलेक्ट करिए, इसके बाद क्लिक करिए, वो ऐड हो जाएगा। हटाने के लिए आपको फिर से इस पर क्लिक करना है और ये ऑप्शन को जो है अनचेक कर देना है, वो यहाँ से हट जाता है। और टाइटल बार के ठीक नीचे ये जो आपको स्काई ब्लू कलर की पट्टी दिख रही है इसको जो है रिबन बोला जाता है और रिबन के अंदर आपको ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं जैसे home, create, external data, database tool, data sheet, इन सभी को जो है टैब बोला जाता है। जैसे होम टैब, क्रिएट टैब, External data tab, database tool tab और डेटा शीट टैब। और आप देखोगे कि जिन भी टैब पर मैं क्लिक कर रहा हूँ उनसे रिलेटेड और भी ऑप्शन इसके अंदर दिए गए हैं, जिनका इस्तेमाल करके आप जो है एक्सेल में एक अच्छा खासा डेटा तैयार करोगे। अगर आप जो है इसको मिनिमाइज़ करना चाहो तो आपको जो है इस पट्टी पर राइट क्लिक करना है और मिनिमाइज़ द रिबन कर दोगे तो वो मिनिमाइज़ हो जाते हैं। फिर से लाने के लिए आपको उसी पट्टी पे राइट क्लिक करना है और मिनिमाइज रिबन को अनचेक कर देना है तो वो फिर रिबन आ जाता है। और इसी में आपको सबसे नीचे जो है स्टेटस बार मिल जाता है, जिसमें आपको यहाँ पर व्यू के ऑप्शन भी मिल जाते हैं। साथ में आपको अगर आपने ज़्यादा रिकॉर्ड तैयार किए हैं तो आप यहाँ से लास्ट रिकॉर्ड पे जा सकते हो, प्रीवियस रिकॉर्ड पे जा सकते हो, फर्स्ट रिकॉर्ड पे जा सकते हो और नेक्स्ट रिकॉर्ड पे जा सकते हो। और वहीं पर अगले ऑप्शन पे क्लिक करके एक ब्लैंक रिकॉर्ड भी क्रिएट कर सकते हो, साथ में फ़िल्टर वगैरह लगा सकते हो, जो कि आगे हम लोग सीखेंगे। ms word में जो भी हम लोग फाइल बनाते हैं उसको जो है डॉक्यूमेंट कहा जाता है। और इसी तरीके से अगर हम जो है Excel में कोई फाइल बनाते हैं तो उसको स्प्रेडशीट कहते हैं। अगर हम power point में कोई फाइल बनाते हैं तो उसको पीपीटी के नाम से जानते हैं। ठीक इसी तरीके से अगर आप जो है एम एस एक्सेस में कोई भी फाइल बनाते हो तो उसको जो है डेटाबेस के नाम से जाना जाता है। तो चलिए यहाँ पर हम जो है कोई एक छोटा सा डेटाबेस तैयार करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर आपको होम टैब में सबसे पहला ऑप्शन मिलता है व्यू का। यहाँ पर आपको दो व्यू मिलते हैं, पहला है डिजाइन व्यू और डेटा सेट व्यू। अभी ये जो आप व्यू देख रहे हो वो डेटा सेट व्यू है। और अगर आप जो है डिजाइन व्यू पर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले इस टेबल को जो है सेव करना होगा। आप जो है इसको ओके कर दीजिए। इसके बाद जो है डिज़ाइन व्यू कुछ इस तरीके से खुल जाता है। अभी आप देखोगे फील्ड नेम में जो है आईडी आ रहा है, तो आईडी की हमें ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप जो भी टाइटल रखना चाहते हो, जो भी फील्ड का नाम रखना चाहते हो वो टाइप करना है। जिस तरीके से हम लोग Excel में कॉलम में जो है हेडिंग बनाते हैं, सेम वही चीज़ आपको यहाँ पर भी ऐड करनी है। जैसे कि मैंने लिख दिया है नेम, नेम में जो है डेटा टाइप किस तरीके का होना चाहिए इसको ओके कर दीजिए। ऑटो नंबर नहीं होना चाहिए। नेम में जो है सिर्फ टेक्स्ट होते हैं, यानी जब हम कोई किसी का नाम लिखेंगे तो उसमें टेक्स्ट आएगा। इसके बाद जो है हमको अगला फील्ड का नेम देना है। अगले फील्ड में हम लोग आएंगे और यहाँ पर जो है मैं कोर्स टाइप कर देता हूँ। कोर्स को भी जो है हम लोग टेक्स्ट में ही लिखेंगे। इसके बाद हम लोग अगले में आएंगे और यहाँ पर जो है हम लोग फीस टाइप करेंगे। फीस को जो है हम लोग नंबर देने वाले हैं, क्योंकि फीस जो है नंबर में टाइप होती है, इसलिए हम लोग जो है यहाँ पर नंबर दे देंगे। देखिए कोर्स में हम लोग क्या लिखेंगे, A D C A, D C A, triple C, तो वो जो है टेक्स्ट में लिखे जाते हैं, इसलिए हमने जो है टेक्स्ट सेलेक्ट किया है। नेम में जो है हम किसी व्यक्ति का नाम लिखेंगे तो वो भी टेक्स्ट ही होगा, इसलिए हमने यहाँ पर भी टेक्स्ट लिया है। जबकि फीस में हमने जो है नंबर लिया है, यानी उसमें नंबर होते हैं। इसी तरीके से अगर आप एज यहाँ पर किसी की डालोगे तो एज में भी आपको नंबर सेलेक्ट करना है।
अगर आप जो है कोई फ़ोटो वगैरह ऐड करोगे तब जो है आपको इस फील्ड में आकर के यहाँ पर जो है अटैचमेंट ले लेना है। अगर आप कोई वेबसाइट वगैरह का नाम डाल रहे हो या फिर कोई जो है ईमेल आईडी वगैरह डाल रहे हो तो हाइपर लिंक उसको कर सकते हो, जो भी बंदा उस पर क्लिक करेगा वो आगे जंप हो जाएगा। इसी तरीके से अगर आप जो है डेट एंड टाइम लेना चाहते हो तो ये ले सकते हो। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हम लोग आगे आने वाली वीडियो में सीखेंगे। फिलहाल मैं यहाँ पर एक आपको छोटा सा डेटाबेस तैयार करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हमने फील्ड के नाम रख लिए हैं। अब आपको क्या करना है, फिर से व्यू पर क्लिक करना है और इस बार जो है हमको डेटा सेट व्यू पर क्लिक कर देना है। हम इस पर क्लिक करेंगे, इसके बाद इसको यस करेंगे तो आप देखोगे यहाँ पर जो भी हमने फील्ड यहाँ पर लिखे थे वो फील्ड के नेम यहाँ पर आ गए हैं, जैसे कि नेम, कोर्स, फीस, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आ गई हैं। आप चाहो तो बिना यहाँ पर जाए डिज़ाइन व्यू पर यहीं पर जो है कोई दूसरी फील्ड इंसर्ट करा सकते हो। बस आप इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद जो भी इसके अंदर आप नाम ऐड करना चाहते हो वो ऐड कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर जो है गुलाब टाइप कर देता हूँ। बस मैं एग्जांपल आपको समझा रहा हूँ। मैंने यहाँ पर जो है नाम टाइप कर दिया है। अभी आप देखोगे यहाँ पर जो है गुलाब का भी एक फील्ड आ गया है। अगर आप जो है इस फील्ड को डिलीट करना चाहते हो तो आप इस फील्ड को सिलेक्ट करिए। इसके बाद डेटा शीट पर आइए और यहाँ पर जो है डिलीट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करिए तो देखोगे वो फील्ड जो है यहाँ से डिलीट हो जाएगी। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आप एक्सेस में डेटा की एंट्री कैसे कर सकते हो और एक डेटाबेस कैसे तैयार कर सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग जो है यहाँ पर नाम लिखेंगे, तो मैं यहाँ पर जो है अपना ही नाम लिख देता हूँ। इसके बाद जो है हमको अगले वाले फील्ड में जाने के लिए हमको टैब बटन को दबाना होगा, तो हम अगली फील्ड में इस तरीके से आ जाएंगे। इसके बाद जो है हम लोग लिखेंगे ट्रिपल सी, जो भी स्टूडेंट कोर्स कर रहा है उसका नाम टाइप करेंगे। इसके बाद फिर से टैब बटन दबाएंगे, ट्रिपल सी की फीस कितनी है उसको यहाँ पर टाइप करेंगे टू थाउजेंड। इसके बाद जो है फिर से आपको टैब दबाना है तो आप अगले वाले रिकॉर्ड में आ जाओगे। अब जो है आपको अगला रिकॉर्ड ऐड करना है। अगला रिकॉर्ड ऐड करने के लिए आपको जो है उसका नाम टाइप करना है इस तरीके से। फिर से जो है फीस कितनी है वो आपको यहाँ पर जो है भर देनी है। फिर से जो है आपको टैब बटन दबाना है अगला रिकॉर्ड ऐड करने के लिए। तो हम लोग जो है अगला रिकॉर्ड भी यहाँ पर जो है ऐड कर लेते हैं। इसके बाद टैब बटन दबाते हैं। ये जो कोर्स कर रहा है उसका नाम हमको यहाँ पर जो है टाइप करना है। इसके बाद जो है फिर से टैब बटन दबाना है। इस कोर्स की फ़ीस कितनी है वो आपको यहाँ पर जो है टाइप करना है। इसके बाद जो है आपको फिर से टैब बटन दबाना है। किसी दूसरे का हम लोग जो है इसमें डेटा को एंटर करेंगे। अगला नाम टाइप करते हैं मुकेश। टैब बटन दबा करके इसमें हम लोग लिखेंगे ट्रिपल सी। इसके बाद टैब ट्रिपल सी की जो भी फीस है मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। इसी तरीके से आप जो भी डेटाबेस तैयार करना चाहते हो सेम यही प्रोसेस होता है, जो कि आपको लग रहा होगा कि बिल्कुल Excel जैसा है।
जिस तरीके से हम लोग Excel में नेम, कोर्स, फीस लिख करके उसको डेटा की एंट्री करते हैं, सेम वही काम आप जो है एम एस एक्सेस में डेटाबेस इस तरीके से तैयार कर सकते हो। इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आगे हम लोग सीखेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को एक्सेस के ऑफिस बटन जो है इनके बारे में थोड़ा सा समझा देता हूँ। तो देखिए, इसमें जो ऑफिस में सारे ऑप्शन मिलते हैं, यहाँ से आप एक न्यू डेटाबेस तैयार कर सकते हैं, यानी न्यू फाइल ले सकते हैं। यहाँ से अगर आपने पहले से कोई डेटाबेस तैयार करके अपने कंप्यूटर में सेव किया है तो उसको यहाँ से ओपन कर सकते हैं और यहाँ से आप जो है अपने डेटाबेस को सेव कर सकते हो। सेव एज ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप इस डेटाबेस को कहीं दूसरे लोकेशन पर किसी दूसरे नाम से जो है सेव कर सकते हो। अगला ऑप्शन है प्रिंट का। इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आपने जो डेटाबेस तैयार किया है उसको डायरेक्ट प्रिंट कर सकते हो और यहाँ पर प्रिंट प्रीव्यू भी देख सकते हो। जैसे कि अगर मैं प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक करूँगा तो हमारा दिखाएगा कि हमने जो डेटाबेस तैयार किया है कुछ इस तरीके से प्रिंट करने में आएगा। और आप प्रिंट प्रीव्यू देखकर भी यहीं से जो है प्रिंट कर सकते हो। बस प्रिंट पे क्लिक करिए, इस तरीके से ऑप्शन आएगा। अपने प्रिंटर को जो है यहाँ से सेलेक्ट करिए, इसके बाद ओके कर दोगे तो जो डेटाबेस आपने बनाया है वो प्रिंट हो जाएगा। इसमें जो अगला ऑप्शन है वो है मैनेज का। अगर आपने जो डेटाबेस बनाया है उसमें जो है मैनेज करना चाहते हो, जैसे इसका बैकअप लेना चाहते हो, तो आप यहाँ से जो है ले सकते हो। वहीं आपने जो डेटाबेस बनाया है उसको आप ईमेल के थ्रू जो है भेजना चाहते हो किसी दूसरे व्यक्ति को, तो यहाँ से आप भेज सकते हो और डायरेक्ट यहाँ से जो है आप इसे पब्लिश कर सकते हो किसी दूसरे सर्वर पर। और इस डेटाबेस को अगर आप क्लोज करना चाहो तो यहाँ से क्लोज भी कर सकते हो। तो दोस्तों, अभी भी जो है एक्सेस में बहुत सारी चीज़ें बाकी हैं जो कि हम लोग आगे आने वाली वीडियो में सीखेंगे, जैसे home tab, create tab, external data tab, database tool tab, data sheet, इन सभी के बारे में जानेंगे। साथ में इसमें डेटा को डिज़ाइन करके मैं आपको अलग-अलग तरीके के डेटा दिखाने वाला हूं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। मिलेंगे फिर एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।